तो Current Affairs के अंतर्गत जो आपका अगला टॉपिक है, न्यूजीलैंड से जुड़ी हुई खबर है और बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। हर देश को ये कार्य करना चाहिए, जिनमें से न्यूजीलैंड वैसे भी विश्व के अग्रणी राष्ट्रों में से है, जो कि मानव विकास को लेकर के सबसे आगे देश है। तो न्यूजीलैंड ने <coughs> बाय बाय कर दिया है। अब आप कहेंगे सर किस चीज़ को बाय बाय कर दिया है? न्यूजीलैंड ने बाय बाय किया है सिंगल यूज प्लास्टिक को। न्यूजीलैंड ने प्लास्टिक उत्पाद बैग पर प्रतिबंध लगा दिया पूरी तरीके से। अब वहां पर सिंगल यूज प्लास्टिक जो है पूरी तरीके से प्रतिबंधित हो गई। अब आप कहेंगे सर हमारे देश में भी तो हुई थी। हमारे देश में संकल्प लिया गया, हमारे देश में हुई नहीं। सुपरमार्केट जितनी भी होंगी न्यूजीलैंड में, अभी हमारे यहाँ चले जाइए सुपरमार्केट में, सरकार ने प्रतिबंध कर रखा है, लेकिन हर एक राज्य में नहीं है प्रतिबंधित, है ना, और प्रतिबंधित है भी तो चल रही है चोरी छुपे। लेकिन न्यूजीलैंड में जितनी भी मार्केट होगी, बाजार होगा, वहां पे सिंगल यूज प्लास्टिक उत्पाद बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश है न्यूजीलैंड। पूरे देश में आपको सबको पता है कि प्लास्टिक हर तरीके का प्रदूषण करती है। जलती है तो वायु प्रदूषण होता है, पानी में मिल जाएगी तो जल प्रदूषण हो जाएगा, मिट्टी में मिल जाएगी तो मृदा प्रदूषण हो जाएगा। और आपको पता है ये हजारों वर्ष जिंदा रहती है, प्लास्टिक मरती नहीं है। तो ये पर्यावरण की दिशा में वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण और भूमि प्रदूषण को स्वस्थ रखने के लिए न्यूजीलैंड की एक पहल है। और न्यूजीलैंड का उद्देश्य यही है कि प्लास्टिक बैग के उपयोग, न्यूजीलैंड में लगभग 150 मिलियन प्लास्टिक बैग हर वर्ष प्रयोग किए जाते हैं, उसको रोकना था। तो ये 1 जुलाई 2023 से लागू हो गया है प्लास्टिक बैन। सोचिए, बहुत अच्छी खबर है ये, 1 जुलाई से न्यूजीलैंड में लागू हो गया है, 1 जुलाई 2023 से न्यूजीलैंड में लागू हो गया है, ठीक है। सिंगल यूज प्लास्टिक के खिलाफ ये एक बहुत बड़ा अभियान है और सिंगल यूज प्लास्टिक न्यूजीलैंड में बंद हो गई है, ध्यान रखिएगा। इससे पहले भी 2019 में जो है प्लास्टिक बैग पर प्रतिबंध न्यूजीलैंड गवर्नमेंट ने लगाया, लेकिन अब पूरी तरीके से ये प्रतिबंध लग गया है। एक ही उद्देश्य है कि जलवायु परिवर्तन को लेकर के काम करना है। अन्य देशों के लिए एक बड़ा प्रेरणा स्रोत है, बिल्कुल है, ठीक है। और जो है ये प्रतिबंध जो है हर जगह पे लगेगा, जहां पर भी न्यूजीलैंड में कोई भी जगह पे प्लास्टिक यूज होती है उन हर जगहों पे ये प्रतिबंध लगेगा। क्लियर है, स्पष्ट है? आगे बढ़ें, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए प्लास्टिक के बारे में दो तीन बातें यदि मैं आपको और बताऊं, भारत के संदर्भ में यदि बताऊं तो भारत में पहला राज्य सिक्किम है। सिक्किम ने प्रतिबंध लगाया था उन्नीस सौ अंठानवे में। आपको पता है सिक्किम पहला जैविक खेती करने वाला भी राज्य है और भारत के संदर्भ में सिक्किम पहला राज्य है जिसने सिंगल यूज प्लास्टिक के उपयोग को प्रतिबंधित कर दिया है, ठीक है। और भारत में प्रतिवर्ष करीब चौ-, 34 लाख टन प्लास्टिक कचरा पैदा होता है प्रतिवर्ष, समझिए।
चौंतीस लाख टन। वैसे इसको रिसाइकिल भी किया जा सकता है, लेकिन मात्र 30 परसेंट का हम रिसाइकिल करते हैं, 70 परसेंट यहीं जमींदोज हो जाता है कचरा, और एक कभी भी खत्म होने वाला कचरा नहीं है। ठीक है, तो भारत में सिर्फ एक है। और प्रतिवर्ष 3 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस भी मनाया जाता है। तो प्लास्टिक बैग के उपयोग को ख़त्म करने का उद्देश्य है। मैं आप लोगों सभी से कहता हूं कि एक अच्छी आदत आप लोग डाल सकते हैं कि आप भी प्लास्टिक बैन को नो कह सकते हैं। घर से जाइए, एक कभी भी सब्जी लेने जाना है, कोई सामान लेने जाना है, तो घर में एक दो कपड़े के थैले आपके जहाँ से आप निकलते हैं, जो आपका एंट्रेंस वाला एग्जिट वाला गेट होता है, वहाँ पे आपके टंगे होने चाहिए, वहाँ से उठाइए। लेकिन आप मार्केट में जाएंगे तो मार्केट में हर जगह प्लास्टिक ही है। प्लास्टिक के सामान में कोई भी चीज़ आपको व्यक्ति दे, आप लो ही ना, स्वीकार ही ना करो। तो आप अपने स्तर पे भी प्लास्टिक बैन कर सकते हैं। भारत सरकार जब करेगी तब स्वागत की बात रहेगी, और करने के बाद स्ट्रिक्टली फॉलो हो, सबसे बड़ी बात यही है। तो विश्व का पहला देश जिसने सिंगल यूज प्लास्टिक बंद बैन किया, न्यूजीलैंड, याद रखना भाई। ठीक है, तो ये प्लास्टिक तो गियो। आगे चलते हैं अगला, ये आपकी एक पहल है, पहल कह सकते हैं या फिर कह सकते हैं कि भारत और अमेरिका के बीच में डिफेंस सेक्टर को लेकर के एक इनिशिएटिव है। ठीक है, इसको बोलते हैं भारत अमेरिका रक्षा त्वरित परिस्थितिकी तंत्र। इसी को हम इंडस एक्स भी बोलते हैं। ये आप देख रहे हैं इंडस एक्स। अब कई बार जैसे यूपीएससी में डायरेक्टली पूछ लेता है इंडस एक्स क्या है, तो फिर आपके दिमाग में तो अभी भारत अमेरिका रक्षा त्वरित परिस्थितिकी तंत्र इंडस एक्स, इसको जो है अभी लॉन्च किया गया है 21 जून 2023 को। लॉन्च कहाँ किया गया है? वाशिंगटन डीसी में, संयुक्त राज्य अमेरिका में। और ये भारत और अमेरिका के बीच में रणनीतिक रक्षा साझेदारी को बढ़ाने हेतु एक पहल की गई है। ठीक है, स्ट्रेटजिक डिफेंस सेक्टर को बढ़ाने के लिए जो है, तो रक्षा क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए, नवाचार के लिए संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का रक्षा विभाग भारत और अमेरिका व्यापार परिषद के साथ जो है मिल करके ये पूरा का पूरा प्रोग्राम चल रहा है। इसका एकमात्र उद्देश्य है कि भारत में डिफेंस सेक्टर में इनोवेशन लाना, नवाचार लाना। ठीक है, अमेरिका एक माध्यम बन रहा है, तो भारत में डिफेंस जो टेक्नोलॉजी है, जिसे हम रक्षा प्रौद्योगिकी कहते हैं, उसको फिर से पुनर्जीवित करना, नई प्रौद्योगिकियों के विकास को बढ़ावा देना, विनिर्माण क्षेत्र में बढ़ावा देना। तो कहीं पर भी इंडस एक्स आए तो इसमें डिस्टर्ब नहीं होना। जहां पे भी अब आपको पता है एक्स जहां पे आ जाए अमेरिका आ जाता है वहां पे अमेरिका। अभी आपको पता है ना ट्विटर क्या हो चुका है, एक्स हो चुका है। ट्विटर का नाम बदल गया है, सभी जानते हैं ना, ट्विटर का नाम एक्स, वैसे एलन मस्क ने नाम रखा है ये, और एक्स डॉट कॉम अब ट्विटर हो चुका है। तो किसी मुद्दे पे यदि कभी आपको ट्वीट करवाना होगा तो फिर हम एक्स करवाएंगे फिर आपसे। तो अब एक्स डॉट कॉम ही ट्विटर बन गया। इससे पहले भी एक्स डॉट कॉम कंपनी थी एलन मस्क की, अब पेपल के नाम से वो कंपनी। ठीक है, एक रैंकिंग और आई है आपकी, बहुत बड़ी रैंकिंग है ये आपका, वो जो इंडस एक्स है उसको लेकर के समिट थी आपकी प्रॉपर।
एक रैंकिंग आ गई है फिर से, ये रैंकिंग 2024 की है, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग आ गई है, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग, ठीक है, 2024 की ये आपकी आ चुकी है। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 ये आप सभी की आ चुकी है और जून 2023 में आपकी ये रैंकिंग जारी हुई थी, ठीक है। किसके द्वारा की गई? क्वार्टरली साइमंड्स। क्यूएस का मतलब है क्वार्टरली साइमंड्स, एक संस्था है, इसका 20वां संस्करण है ये। इसमें क्या होता है, जो हायर एजुकेशंस होती है ना, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियां होती हैं, उनको रैंकिंग दी जाती है। तो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 आपकी लॉन्च हुई है। अब इस रैंकिंग के तहत विश्व के जो देश हैं, कौन-कौन से देश हैं, देखिए पांच शीर्ष संस्थान, नंबर एक में, सबसे एक में है Oxford university, university of Oxford United UK की है। तो नंबर एक में तो आपका ऑक्सफोर्ड है, ऑक्सफोर्ड, ठीक है, नंबर एक यूनिवर्सिटी है, ये यूके में पड़ती है। इस बार जो है नाम चाहिए, आप ध्यान रखिएगा, इससे क्वेश्चन आता है। तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी नंबर एक में है। नंबर दो में कौन सी है? नंबर दो में है आपकी एमआईटी, एमआईटी यूएसए में पड़ती है, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो एमआईटी आपका ये यूएसए की है, यूएसए नंबर दो में। नंबर तीन जो आपकी है, नंबर तीन है आपकी स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, ये भी यूएसए में पड़ती है, स्टैनफोर्ड यूएसए। ये टॉप थ्री है आपकी, ठीक है। इसके बाद आपकी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी आती है और फिर आपकी हाँ, वो एक मिनट, एक मिनट, थोड़ा सा यहाँ पे सीक्वेंस गड़बड़ हो रहा है। नंबर एक में, हाँ सीक्वेंस थोड़ा गड़बड़ हुआ है, क्यूएस का सीक्वेंस सही करिए, रुक जाइए, इसको थोड़ा बदल लीजिए, आप भी कट कर दीजिएगा। नंबर एक में एमआईटी है, एक मिनट, ये पुराना डेटा है, अभी जो लेटेस्ट है 2024 वाला, उसमें नंबर एक में एमआईटी है, ये गड़बड़ हो जाता अभी। एमआईटी यूएसए की है, दरअसल ये आसपास ही रहती हैं, पिछले वर्ष कोई और भी है। तो नंबर एक में एमआईटी है, ये ध्यान रखिएगा। नंबर दो में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी है, कैम्ब्रिज है नंबर दो में, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी भी आपकी यूके की यूनिवर्सिटी है, है ना। नंबर तीन में आपकी ऑक्सफोर्ड है, ऑक्सफोर्ड नंबर तीन में है, ये गड़बड़ हो जाता है ना, ध्यान रखिएगा 2024 का डेटा है, पहले मैं आपको पिछले साल का बता रहा था, इस साल का ये है। एमआईटी नंबर एक पे, कैम्ब्रिज दूसरे नंबर पे, ऑक्सफोर्ड तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है। हार्वर्ड का नाम बहुत सुना होगा आपने, पहले नंबर पे भी कई बार रही है, तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है, बहुत छोटा छोटा वेरिएशन होता है। पांचवें नंबर पे स्टैनफोर्ड है, स्टैनफोर्ड से ही मुझे याद आया, स्टैनफोर्ड, ये आपकी पाँचवें नंबर पे है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग, विश्व की टॉप फाइव यूनिवर्सिटी है, ठीक है। इस बार भारत के टोटल 45 यूनिवर्सिटी सम्मिलित थी हमारे देश की। भारत की 45 विश्वविद्यालयों को शामिल किया गया था। नंबर एक पे यदि देखें तो नंबर एक वाला जो हमारा है वो विश्व में एक सौ उनचासवें नंबर पे आता है। आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी बॉम्बे एक सौ उनचासवें नंबर पे है, मतलब टॉप 150 में हमने स्थान बनाया है। आईआईटी बॉम्बे जो है आ चुका है क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में, आईआईटी बॉम्बे एक सौ उनचासवें नंबर पे है, ठीक है। इसके बाद आईआईटी दिल्ली आता है आपका, लेकिन आईआईटी दिल्ली की रैंक एक सौ संतानवे नंबर है, 197। तो टॉप 200 में दो यूनिवर्सिटी है हमारी, एक आईआईटी बॉम्बे है और दूसरा आईआईटी दिल्ली है, ठीक है। एक आपका भारतीय विज्ञान संस्थान है, वो 225वीं रैंक पे है, ये भी बहुत हर जगह पे नंबर एक पे रहता है ये भी। तो भारतीय विज्ञान संस्थान, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, ठीक है, ये आपका जो है कहाँ पर है, बंगलुरु में, बहुत टॉप यूनिवर्सिटी है आपकी। इसके बाद फिर बहुत सारी आईआईटी हैं, फिर खड़गपुर है, आईआईटी मद्रास है, गुवाहाटी है, वो सब मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, क्लियर है। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग आपकी, ठीक है, इसमें नंबर एक में एमआईटी है आपकी, फिर आपका कैम्ब्रिज है, फिर ऑक्सफोर्ड है, फिर हार्वर्ड है, फिर स्टैनफोर्ड है, और फिर ये आपकी 2024, 2024 एसके ड्रीमर, ये जो डेटा है इसीलिए गड़बड़ हो गया था मेरा, क्योंकि ये आपका डेटा 2024 का है, 2023 का नहीं है। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 के शीर्षक से आपका आया है डेटा। आगे चलते हैं, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2023, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है आपकी। वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट, विश्व निवेश रिपोर्ट 2023, विश्व निवेश रिपोर्ट 2023, ठीक है। ये कब जारी हुआ आपका? 5 जुलाई 2023 को, 5 जुलाई 2023 को, 5 जुलाई 2023 को विश्व निवेश रिपोर्ट 2023, ठीक है। किसके द्वारा जारी किया गया? एक संस्था United Nation Conference on Trade and Development, इसको बोलते हैं अंकटाड, अंकटाड, इसके द्वारा जारी किया गया। फिर से मैं बता रहा हूं कौन सी संस्था है, United Nation Conference on Trade and Development, इसके द्वारा जारी किया गया। 33वां संस्करण था ये, ठीक है, ये हर साल जारी करता है आपका। तो इसके तहत क्या-क्या चीजें हैं? सबसे पहली बात, वैश्विक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश ये कितना है, ठीक है, इसमें काफ़ी सारी चीज़ों को लेकर के डिस्कस किया जाता है, बताया जाता है कि एफडीआई सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, विदेशी निवेश सबसे ज़्यादा कहाँ पे जा रहा है। तो 2023 के नाम से शीर्षक है, लेकिन डेटा 2022 का है सारा का सारा, ठीक है, 2022 का है। तो इसने बताया कि जो वैश्विक स्तर पे एफडीआई है ना, उसका प्रवाह थोड़ा कम हुआ है, इस बार 12% घटा है। और टोटल वैश्विक जो एफडीआई है, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश जो है, यदि हम एफडीआई की बात करें तो एफडीआई आपका प्रत्यक्ष विदेशी निवेश घट गया है 12% और 1.3 ट्रिलियन डॉलर का वैश्विक निवेश प्राप्त हुआ है पूरे विश्व को, 1.3 ट्रिलियन डॉलर, ठीक है। ये आपका जो है कंप्लीटली, ये देखो ये डेटा आता है, वैश्विक निवेश रिपोर्ट आपकी यूपीएससी पूछ सकता है, ठीक है, बाकी स्टेट पीसीएस में आ सकता है। अच्छा, क्या कारण रहा कि निवेश में कमी आई, एफडीआई में कमी आई? ये वैश्विक स्तर पे भी मैं टॉप कंट्रीज भी बता दूंगा। एक तो यूक्रेन युद्ध चल रहा है, रूस यूक्रेन युद्ध चल रहा है, ठीक है। इसके अलावा विश्व में बहुत सारे देशों की स्थिति खराब है, यूरोप में जो है मंदी चल रही है, तो जो काफ़ी सारे देश हैं जहां की हालत खराब चल रही। चीन में देखिए, चीन की भी कोरोना संकट इसमें एक दूसरा कारण है। तो 2022 में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब हम बात करते हैं कि विश्व में टॉप कंट्रीज कौन सी हैं जहां पे एफडीआई जा रहा है। एक तो यूएसए सबसे ज्यादा, नंबर एक पे अमेरिका के पास पैसा जा रहा है, ठीक है, प्रत्यक्ष विदेशी निवेशक वहां पे दो सौ पचासी बिलियन डॉलर के साथ नंबर एक पे अमेरिका है, ठीक है। नंबर दो पे, नंबर एक पे यूएसए है, नंबर दो पे चीन है, ठीक है, चीन में 189 बिलियन डॉलर है, ठीक है। इसके बाद है आपका नंबर तीन में आपका है सिंगापुर, सिंगापुर। फिर नंबर चार पे है आपका हांगकांग, नंबर पांच में है आपका ब्राजील। टोटल ये टॉप फाइव कंट्री हैं। भारत की बात करें तो भारत आपका आठवें नंबर पे है, ठीक है, आठवें नंबर पे हम हैं भारत, जहां पे विदेशी निवेश आया है। तो विश्व निवेश रिपोर्ट में भारत आठवें नंबर पे है आपका, नंबर एक पे यूएसए है, ये भी याद रखिएगा। क्लियर है। पिछली वर्ष हम किस नंबर पे थे? सातवें नंबर पे थे, पिछले वर्ष हम सातवें नंबर पे थे। क्लियर है, क्लियर है भाई। हाँ, तो ये आपकी विश्व निवेश रिपोर्ट है, आपकी एफडीआई की बात को लेकर के ये पूरी रिपोर्ट अंकटाड के द्वारा जारी किया जाता है।
तो एक तो ये हो गया आपका, दूसरा ये क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग हो गया, इसके बाद तीसरा आपका जो है ये इंडसेक्स हो गया आपका, डिफेंस इनिशिएटिव है आपकी ये। प्लास्टिक बैन आपका न्यूजीलैंड ने पूरी तरीके से कर दिया भैया। तो ये आपका Current Affairs के टॉपिक हैं, इनको याद करिए, रट लीजिए, ये एग्जाम हॉल पे अब आपको देखने को मिलेंगे सारे के सारे टॉपिक, ध्यान रखिएगा सभी बच्चे।